चलते चलते थक जाना नहीं, लोगों की बातों से घबराना नहीं। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं इस पॉजिटिव नोट के साथ। और जैसा कि मैं हमेशा ही आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, बताती रहती हूँ, बोलती रहती हूँ कि अगर आपको थोड़ा सा भी कुछ भी खुश होना है, कुछ भी अच्छा करना है, अपने लिए करना है, तो दूसरों की बातों को नज़रअंदाज करना, इग्नोर करना सीखिए। इसके लिए टाइम लगता है, ट्रेन करना होता है माइंड को। लेकिन हाँ, जो लोग निगेटिव हैं, निगेटिविटी से भरपूर है, मतलब कि जो हर बात में कुछ ना कुछ कमी निकालना, जिनको टोका-टाकी करना बहुत ज़्यादा पसंद है, उन लोगों को इग्नोर करना शुरू करिए, बस आपकी लाइफ हो जाएगी हैप्पी हैप्पी। तो चलिए आ गई हूँ मैं वॉक करके और अभी मैं पपाया कट करा और मैंने खाया, हस्बैंड जी को दिया। विधि अभी सो रही है, वीकेंड है और मेरे बालों का मैं थोड़ा सा आज हेयर केयर करने वाली हूँ। और मेरे बाल बहुत ही फ्रीजी हो रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा रफ़ हो रहे हैं, डल हो रहे हैं और जैसा कि हर सब हर कोई इस प्रॉब्लम को फेस कर रहा है, तो मैं भी फेस कर रही हूँ। अभी ट्रिमिंग की अभी कंडीशन हो गई है, तो मैं क्या कर रही हूँ चलिए आपके साथ शेयर करती हूँ।
आजकल मार्केट में बहुत सारे हेयर ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं, जैसे कि केराटिन ट्रीटमेंट है, बहुत सारे केमिकल ट्रीटमेंट्स हैं, हेयर स्पा है। तो अगर सीरियसली आपके बाल डैमेज हैं तो आप केराटिन के लिए जा सकते हैं, जो कि एक एक्सपेंसिव मतलब ट्रीटमेंट है। लेकिन अगर नॉर्मल फ्रीजी हेयर्स हैं, ड्राई हेयर्स हैं, तो आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ न्यूड का स्पा हेयर किट, जो कि हेयर स्पा किट जो कि बहुत ही इफेक्टिव है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है इससे।
Now the question is why Nude. तो न्यूड इसलिए क्योंकि इतने अफोर्डेबल प्राइस में ओनली इन 355 रुपीज़ आपको सलून जैसा हेयर स्पा घर पे मिलता है। ओनली लाइक फोर स्टेप्स हैं, आपको टेन मिनट्स में आपको रिजल्ट मिलेगा और जो स्टेप्स हैं सेम है जैसे कि आपको सलून में स्पा मिलता है। स्क्रब होता है सबसे पहले, देन शैम्पू, देन कंडीशनर और उसके बाद सीरम। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये है ट्रस्टेड ब्रांड से, साथ में डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है, फॉर ऑल हेयर टाइप्स है, आपका पैराबेन फ्री है, सल्फेट फ्री है और कोई भी हार्मफुल केमिकल्स इसमें यूज़ नहीं किए हैं। तो अगर आपके हेयर्स फ्रीजी हो रहे हैं, डल हो रहे हैं और उनको केयर की ज़रूरत है, तो आप न्यूड का टेन मिनट्स का D I Y advance hair spa kit use कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से घर पे यूज़ हो सकता है। सबसे पहला स्टेप आपको करना है स्क्रबिंग। इस स्क्रब में कॉफ़ी बीड्स हैं जो कि आप जब मसाज करते हैं तो उसके बाद आपकी स्कैल्प को पूरा ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करता है और साथ में हेयर ग्रोथ को इम्प्रूव करता है। थ्री मिनट्स की मसाज इनफ होती है, उसके बाद रिंस कर दीजिए इसको ल्यूकवार्म वाटर से। नेक्स्ट स्टेप है हमारा शैम्पू। शैम्पू बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि इससे हमारे पूरे बाल
में जो एक्स्ट्रा सीबम होता है वो रिमूव हो जाता है। हमेशा शैम्पू को आप स्कैल्प पे करिए, ना कि आप उसके बाहर के बालों पे। ज़्यादा बाहर के बालों पे अगर आप करेंगे तो वो ड्राई हो जाते हैं। नेक्स्ट स्टेप कंडीशनर है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। ये बालों को सॉफ्ट बनाता है। इसमें है हिबिस्कस और कंडीशनर को लगाने के बाद दो तीन मिनट के बाद आपको वॉश करना है अगेन, और उसके बाद आपको यूज़ करना है सीरम। आपका टॉनिक है हेयर के लिए, जिसमें jojoba oil, avocado oil, argan oil, coconut oil है, जो कि प्रोटेक्ट करता है आपके हेयर्स को डैमेज से। तो इसको ज़रूर यूज़ करिए और बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट है इसका ओवरऑल। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, डाउट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में। और रिजल्ट देखिए अमेजिंग है, बाउंसी सॉफ्ट सिल्की हेयर्स। देखिए मैं कैसे फ्लॉन्ट कर रही हूँ, ऐसा लग रहा है ना मैं किसी सैलून से होकर आई हूँ।
ये प्रोडक्ट अगर आप लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट कर सकते हैं, उसमें सारी डिटेल्स मैंने दी हुई है।
तो वीकेंड स्पेशल किचन में आ जाती हूँ मैं। मैं बनाने जा रही हूँ वेज सैंडविच, जो कि बहुत ही फेवरेट है सभी का। तो मेरी बेटी को भी बहुत पसंद है, बेटा है नहीं लेकिन उसका भी फेवरेट होता था, उसके लिए मैं चीज़ के साथ बनाती थी। अभी मैं बहुत ही हेल्दी ऑप्शन बना रही हूँ, हंकर्ड यूज़ कर रही हूँ, ग्रीन चटनी यूज़ कर रही हूँ और साथ में सारी वेजीज़। तो चलिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ इसकी रेसिपी। साथ में ये इस तरह का जब मैं कोई भी काम करती हूँ तो मेरे लिए ये एक थेरेपी होता है, मतलब कुकिंग हो गया, क्लीनिंग हो गया, ये सब भी थेरेपेटिक है। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम है आप इस तरह के काम करिए, बहुत ही रिलैक्स होता है, मेंटली आप बहुत ही अपने को रिलैक्स पाएंगे। तो मुझे किचन में काम करते हुए बहुत अच्छा लगता है। साथ में कुछ भी लाइट म्यूज़िक चला लो या कोई स्पीच या कोई भी पॉडकास्ट भी आप सुन सकते हैं। टमाटर, प्याज, खीरा, हरा धनिया, हरी मिर्च को चॉप कर लिया मैंने और अब मैं चटनी बना रही हूँ। धनिया, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक और जिंजर, जिंजर और गार्लिक। साथ में ये मैं पिंक सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ और इसमें मैं थोड़ा सा ऐड करूँगी अपना रोस्टेड पीनट्स। इससे थोड़ा टेक्सचर अच्छा आता है और जो हम चटनी सैंडविच पे यूज़ करते हैं ना तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है।
रोस्टेड
पीनट्स की जगह आप भुना हुआ चने की दाल भी यूज़ कर सकते हैं। कुछ नहीं है तो आप जो आ, सेव होते हैं ना उनको भी यूज़ कर सकते हैं। ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा टिप है। मतलब कुछ भी नहीं है तो आप सेव डाल के चटनी बनाइए और उसको यूज़ करिए सैंडविच में और देखिए बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आएगा। साथ में यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ इसमें क्यूमिन पाउडर। तो बस हमारी चटनी हो गई है तैयार। साथ में यूज़ करूँगी हंकर्ड और उसमें भी ब्लैक पेपर और सॉल्ट डालूंगी। इसमें मैं ऑरिगेनो और मिक्स हर्ब मिक्स कर रही हूँ और उसके बाद मैं इसको बनाऊँगी। तो एक साइड पे हंकर्ड यूज़ करूँगी और एक साइड पे ग्रीन चटनी, बीच में होगा मेरा वेजीज।
क्योंकि मैं कोई भी बटर या कोई भी चीज़ यूज़ नहीं कर रही हूँ तो हंग कर्ड आपको एक सॉफ्टनेस और एक स्वीटनेस देता है। आप चाहें तो उसमें थोड़ा सा शुगर पाउडर ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। और साथ में लेट्यूस यूज़ कर रही हूँ तो इसको मैं ग्रिल नहीं करूँगी, इसको मैं तवे पे सेकूँगी और बहुत ही क्रंची क्रंची ब्राउन कर लूँगी, बहुत यम्मी टेस्ट आता है। और ये एकदम फिलिंग ब्रेकफास्ट है, मतलब ब्रंच की तरह भी यूज़ कर सकते हैं आप। और इसके साथ चाय होगी, बस हमारा नाश्ता हैवी, क्योंकि बहुत सारे काम है, मुझे बाहर भी जाना है। तो इस तरह का जब ब्रेकफास्ट आप कर लेते हैं तो फिलिंग हो जाता है, भूख नहीं लगती है, बहुत देर तक आप बिना कुछ खाए रह सकते हैं। कोशिश करती हूँ कि ब्रेड कम से कम यूज़ करूँ, लेकिन हाँ एक दो हफ्ते में एक बार तो आ ही जाती है, टू वीक्स में एक बार तो आ ही जाती है, क्योंकि अभी ब्रेड और बेकरी प्रोडक्ट्स मैंने बहुत ही कम कर दिए हैं। लेकिन हाँ कभी-कभी मन होता है तो इस तरीके से मैं ले आती हूँ। पहले जैसे मेरे यहाँ रेगुलर सैंडविचेस बनते थे, अब भी मैंने कम कर दिया क्योंकि बेकरी जो है ना हमारे वेट के लिए, हमारी हेल्थ के लिए बेकरी प्रोडक्ट्स बिल्कुल भी हेल्दी नहीं है। लोगों को अभी भी समझ में नहीं आता है, लोग वेस्ट की तरफ जाते हैं, लेकिन हाँ एक्चुअली जो हमारा ऑथेंटिक हमारा जो तरीका है कुकिंग का और हमारा जो प्रोसीजर है बनाने का वो बेस्ट है। इंडियन कुकिंग हम जहाँ रहते हैं वहाँ की क्लाइमेट के अकॉर्डिंग जो फ्रूट्स, जो वेजीज, जो चीज़ें अवेलेबल हैं उस सिचुएशन में हम जो खाते हैं ना वो सबसे ज़्यादा अच्छा और असरदार होती है। तो चलिए कभी-कभी चेंज के लिए तो हमको ये सब खाना ही पड़ता है और बाहर जाते हैं तो भी हमारे पास ऑप्शन नहीं होता है, तो घर में इस तरह से बना के खाइए, खिलाइए, देखिए कितना मज़ा आएगा। और ये ब्रेकफास्ट तो सबको ही अच्छा लगता है। तो बस ये सब हो जाएगा मेरा। तो इसके बाद मैं थोड़ा सा अपने काम करूँगी, साथ में मैं दिन में पुलाव बनाने वाली हूँ तो उसकी भी तैयारी कर ली मैंने। यहाँ पे खूब सारी वेजीज इकट्ठी कर ली हैं, कट कर ली है, चावल भिगो दिए हैं और अभी क्योंकि पुलाव बनाऊँगी तो थोड़ा देर से ही बनाऊँगी। और उसके बाद आज मुझे अपनी फ्रेंड के यहाँ जाना है, तो फ्रेंड के यहाँ जाना है मतलब जहाँ हम पुणे में पहले रहते थे हम उस तरफ जाएंगे। तो अभी थोड़ा सा टाइम था तो मैंने सोचा थोड़ा सा इस टाइम का भी यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि कुछ भी इस समय मैं एडिटिंग वगैरह नहीं कर पाती हूँ वीकेंड पे, क्योंकि मेरा इस तरह से माइंडसेट होता है कि मैं किचन के ही काम करती हूँ। तो मेरे पास ये वाला फ्रोज़न वाला जो है नारियल रखा हुआ था, सिंगापुर में जब थी तब इस तरीके का ये यूज़ करती थी। अभी तो मैं फ्रेश लाती हूँ, लेकिन ये एक मैं ले आई थी दिवाली के टाइम पर और मैंने देखा ये टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में एक्सपायर हो जाएगा, तो मैंने सोचा चलो इसके लड्डू बनाती हूँ। तो जागरी मतलब गुड़ और नारियल के लड्डू, जो कि अभी विंटर है तो हेल्दी भी हो जाएगा और थोड़ा सा स्वीट भी अच्छा लगता है खाने के बाद। जैसे हम लोगों को आदत है ना, पहले गजक खाते थे या गुड़ के लड्डू, कुछ भी गुड़ खाते थे, कुछ नहीं है तो तो बस मैंने इसको गुड़ को मेल्ट कर लिया है और उसके बाद इसमें ही मतलब मुझे बहुत ज़्यादा इसको हार्ड नहीं करना है, बस गुड़ मेल्ट हो जाएगा। उसके बाद एक दो मिनट ही आपको इसको चलाना है और उसके बाद अपना जो कोकोनट आपने फ्राई किया है, हल्का सा जो घी डाल के भूना था उसको हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मैंने जैसे दो कटोरी बुरादा लिया था तो एक कटोरी आपका गुड़ होना चाहिए। तो इस तरीके से ये फ्रेशली कोकोनट है, फ्रेश कोकोनट है। अगर आप ड्राई वाला लेते हैं तो थोड़ा सा रेशियो ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि फ्रेश वाला थोड़ा सा हमारा सॉफ्ट होता है।
तो बस इसको अच्छे से भून लेंगे हम, थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे और उसके बाद इसको मिक्स करके उसके बाद मैं इसको डाइनिंग टेबल पे ले आई और ठंडा कर रही हूँ। ठंडा करने के बाद हाथ में पानी लगा के जल्दी से लड्डू बनाने हैं, क्योंकि गर्म होता है तो फटाफट नहीं बनते हैं, लेकिन हाँ बहुत ही यम्मी बनते हैं और गुड़ वाले तो बहुत ही स्पेशली बहुत टेस्टी होते हैं। मुझे जब भी मैं ये लड्डू बनाती हूँ मेरी बंगाली आंटी याद आती है, जो कोलकाता से जब भी आती थी ना तो खजूर के गुड़ वाला जो लड्डू होता है ना वो लेके आती थी और मैं जब टेस्ट करती थी मुझे बहुत अच्छा लगता था। तो मुझे वो टेस्ट याद आ गया इसको बनाते समय और अभी आपसे आप लोगों के लिए एडिटिंग कर रही हूँ तो अगेन मुझे वही चीज़ याद आ गई, तो उन आंटी की याद आ गई। और आपने अगर उनके वीडियोस नहीं देखे उनके घर के तो एक बार चेकआउट करिएगा। कोलकाता के जब वीडियोस मैंने शेयर किए थे तो उसमें ही मैंने डाला हुआ है। इसके बाद गुड़ थोड़ा सा और रखा था तो मैंने और कट किया। अभी सोच रही थी लाओ चिक्की भी बना लूँ बन लगे हाथों, क्योंकि पीनट्स तो रोस्टेड रखे ही हैं, तो ये थोड़ा सा ज़्यादा रोस्ट हो गया था लेकिन टेस्ट अच्छा था, तो मैंने सोचा थोड़े से चिक्की भी बना लेती हूँ, क्योंकि एक साथ में ही काम ख़त्म हो जाएंगे। क्योंकि क्या होता है ना, विंटर है, कुछ ना कुछ मीठा तो चाहिए होता है। साथ में मेरे लैया और चने भी मैंने भून दिए चाय के साथ के लिए। और चिक्की की रेसिपी मेरे चैनल पे है, शॉर्ट्स में मैंने डाली थी लॉकडाउन के टाइम पे। लंच में था मिक्स वेज पुलाव, सैलड और बस ब्रोकली थी थोड़ी सी अलग से। और लंच होने के बाद में थोड़ा सा रेस्ट किया, फिर थोड़े से काम निपटाए, फिर चाय बनाई, क्योंकि अभी मुझे फ्रेंड के यहाँ जाना है, हम मतलब हम सभी को जाना है, तो चाय पी के फटाफट निकलेंगे उसके यहाँ, क्योंकि बहुत दूर रहती है वो। अभी जब हम रहते हैं तो हमारा एक दूसरा कोना है और वो दूसरा कोना है, तो बस उसके घर जाएंगे तो मतलब देर हो जाएगी, तो आने में रात हो जाएगी, तो बस हम लोग जा रहे हैं। और किसी भी पुरानी फ्रेंड से मिलने के बाद एक अलग ही एनर्जी आ जाती है, तो बस मैं जा रही हूँ, मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए और अपनों का ध्यान रखिए। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, कमेंट करके फीडबैक दीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करिएगा मेरे videos. Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे, जय Shri Krishna, bye bye, take care.